Hey friends, welcome back to i-Tutor. This is an educational channel. Friends, हमारे englishgrammar सीरीज में आज का टॉपिक है singular plural. Okay, let's see. Hey friends, पहले हम singular और plural का मीनिंग समझते हैं। singular किसे बोलते हैं और plural किसे बोलते हैं। singular, इसके वर्ड में आप देख लोगे कि singular, सिंगल, ओके, जिसका मीनिंग होता है वन, जिसको हम गुजराती या हिंदी में बोलते हैं एक वचन। यानी जब भी हमें कोई एक चीज की बात करना हो तो हम उसे क्या बोलते हैं? singular, गुजराती में बोले एक वचन। ओके, plural. सो plural का मीनिंग क्या होता है? बहुवचन, बहुत बहुत सारे बहुओं का वचन यानी बहुवचन हो गया। ओके, यानी एक चीज होगा तो singular, एक से ज्यादा होगा तो plural. ओके, तो singular और plural ये क्यों, इसका इंपॉर्टेंस क्या है? ओके, तो जब भी हम कोई इंग्लिश में बात करें या हिंदी में बात करें, ओके, सपोज कोई एक चीज है, जैसे मैं बोलूँ पेन, ओके, तो एक पेन है तो हम क्या बोलेंगे उसको? पेन। और एक से ज़्यादा पेन होगी तो भी हम क्या बोलेंगे? पेन बोलेंगे? नहीं, हम क्या बोलेंगे? पेन्स। जैसे एक एग्जांपल ले हुए कि I have a pen, okay, मेरे पास एक पेन है। अगर दो पेन होगी तो मैं क्या बोलूंगा? I have two pens. Okay, अब singular और plural को लर्न करने के लिए कुछ जनरल रूल्स है और कुछ एक्सेप्शन है। ओके, तो हमारा फर्स्ट रूल देखते हैं हम। हमारा पहला रूल क्या है कि अगर कोई भी वर्ड है उसका plural फॉर्म आपको करना है तो सिंपली उसके पीछे आप क्या ऐड कर दो? एस। ओके, जो वर्ड का एंड होता है वहां पर आपको क्या लगा देना है? एस। सपोज कि हमारा पहला वर्ड क्या है? ईमेल। ओके, जैसे आप हमारे ग्राफिक्स में भी देख सकते हो कि एक मेल है वो तो हम उसको क्या बोलेंगे? ईमेल। अब यहाँ पर देख लीजिए इसका plural क्या है, देखो यहाँ आपको दो ईमेल दिख रहे होंगे इमेजेस में। ओके, तो इसका क्या हो गया? ईमेल्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे उसको? ईमेल्स। तो आप देख सकते हो पहला है ईमेल और उसके लास्ट में ऐड हो गया एस, तो क्या हो गया? ईमेल्स। सेकेंड एग्जांपल देखते हैं, जैसे गर्ल। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो पिक्चर में कि एक गर्ल है तो हम क्या बोलेंगे? गर्ल। लेकिन एक से ज्यादा गर्ल्स होंगी तो हम उसको क्या बोलेंगे? गर्ल नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे? गर्ल्स। और उसका plural बनाने के लिए हम उसके लास्ट में क्या लगा देंगे? एस लगा देंगे। क्या लगा देंगे? एस। ऐसे ही थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं हम। ओके, बैग। सो अगर वन बैग होगा तो हम उसको क्या बोलेंगे? बैग बोलेंगे। और एक से ज्यादा बैग होंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे? बैग्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे फ्रेंड्स? बैग्स। जैसे आप यहाँ पर पिक्चर में देख सकते हो। ओके, तो अब आपको करना क्या है, तो कोई भी वर्ड है अगर उसका आपको plural फॉर्म बनाना है तो सिंपली आप उसके लास्ट में क्या लगा दो? एस लगा दो। क्या लगा दो फ्रेंड्स? एस। जैसे कि एक एग्जांपल देख सकते हो आप, फार्मर, तो लास्ट में क्या आ गया? फार्मर्स। वैसे ही गोट तो goats, cup cups, student students, house houses. Okay, I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट रूल देखते हैं।
ओके फ्रेंड्स, हमने जैसा प्रीवियस स्लाइड में देखा कि कोई भी वर्ड है अगर उसका PLURAL फॉर्म करना है तो सिंपली क्या ऐड कर देना है, एस ऐड कर देना है। ओके, लेकिन ये इतना इजी भी नहीं है, ओके, कि हर वर्ड में आप PLURAL करने के लिए एस लगा दो, तो ऐसा भी नहीं है। अब हम देखेंगे कि कुछ ऐसे वर्ड्स होंगे जिसका PLURAL फॉर्म करने के लिए आपको क्या करना होगा, वहां पर ई एस लगाना होगा। क्या लगाना होगा, ई एस। तो फ्रेंड्स, तो कौन से वर्ड वो होंगे जहां पर हम ई एस लगाएंगे, तो आपको देखना है। ओके, जैसा हमारा रूल है, when word ending with S, S H, C H, X, O, Z, okay, then put E S. Okay, अगर कोई भी वर्ड है और उसके लास्ट में अगर ये लेटर आते हो जैसे कि S, S H, C H, X, O, Z, तब आप उसको PLURAL करने के लिए आपको क्या लगाना है, वहां पर ई एस लगाना है। ओके, कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है टोमेटो। ओके, तो आप फ्रेंड्स देख सकते हो लास्ट में क्या आया, ओ। तो अब इसका PLURAL करने के लिए हम एस लगाएंगे नहीं, ई एस। क्यों? क्योंकि ओ होगा तब हम क्या लगाएंगे वहां पर, ई एस ऐड करेंगे। ओके, से नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं हम। हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है बॉक्स। ओके फ्रेंड्स, तो अब यहाँ पर इसका PLURAL करना हो मुझे तो मैं क्या ऐड करूँगा पर ई एस, बिकॉज जब भी एक्स होगा लास्ट में तो मुझे उसका PLURAL करने के लिए क्या ऐड करना है, ई एस ऐड करना है। ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल, नेक्स्ट एग्जाम्पल है बस। ओके, तो आप देख सकते हो जैसे कि वहां पर क्या है, एस है लास्ट में, क्या है, एस। तो जब भी लास्ट में एस आएगा तो मैं मुझे वहां पर PLURAL करने के लिए क्या ऐड करना पड़ेगा, ई एस। क्या करना है ऐड, ई एस। ओके, तो बस, तो क्या हो गया, buses. Okay, next example bench. तो लास्ट में आप फ्रेंड्स देख सकते हो कि वर्ड सी एच है। ओके, तो जब भी सी एच होगा तो हमें क्या लगाना है PLURAL करने के लिए, ई एस लगाना है। क्या लगाना है, E S. Okay, next example है डिश। तो वहां पर लास्ट में क्या दिख रहा है फ्रेंड्स आपको, एस एच। तो यहाँ पर PLURAL करने के लिए क्या आएगा, बिल्कुल सही, ई एस आएगा। क्या आएगा, ई एस। अगेन बस, तो बसेस। बज, लास्ट में क्या आया फ्रेंड्स, जेड आया। तो उसका PLURAL करने के लिए हम क्या करेंगे, बसेस। ओके, बाकी सब एग्जाम्पल्स आप खुद देखकर सॉल्व करो। ओके, नेक्स्ट एक्सेप्शन। जैसा हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा कि अगर हमें कोई नाउन है और उसके लास्ट में S H, C H, X, S, double S, Z या ओ, इसमें से कोई भी लेटर लास्ट में आता हो तो हम क्या लगाते थे स्टूडेंट्स, ई एस लगाते थे उसका PLURAL फॉर्म करने के लिए। अब यहाँ पर आपके स्क्रीन पर कुछ एक्सेप्शंस वर्ड्स दिख रहे हैं, कुछ एक्सेप्शन नाउन दिख रहे हैं। एक्सेप्शन का मतलब क्या होता है, जहां पर कोई रूल्स और रेगुलेशन एप्लीकेबल ना हो, जहां कोई रूल्स और नियम लागू ना होते हो। ओके, जैसे हम यहाँ पर फर्स्ट हमारा वर्ड देख सकते हैं रेडियो। ओके, तो आप रेडियो के लास्ट में क्या आ रहा है लेटर ओ। तो जैसे हमने प्रीवियस स्लाइड में सीखा ओ आता हो तो हमें क्या ऐड करना है PLURAL करने के लिए, ई एस। बट फ्रेंड्स अब कुछ एक्सेप्शन वर्ड्स ऐसे हैं जिसको आपको लर्न कर लेना है कि वहां पर लास्ट में ओ होगा ओके, लास्ट में क्या आता होगा वर्ड ओ लेटर, लेकिन वहाँ पर ई एस नहीं लगाना है, वहाँ पर एस लगाना है। क्या करना है, एस लगाना है। तो वो वर्ड्स की लिस्ट आपको ये स्लाइड में दी गई है, आपको उसको नोट डाउन कर लेना है, उसको लर्न कर लेना है कि जब भी ये लेटर दिखेंगे तो आपका उसको PLURAL फॉर्म करने के लिए ई एस नहीं ऐड करना है, एस ऐड करना है। ओके, जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल है रेडियो, तो लास्ट में ओ आया, सो आपको यहाँ पर क्या ऐड करना है, एस। स्टूडियो, तो लास्ट में ओ आया, फिर भी यहाँ पर ई एस नहीं ऐड होगा, यहाँ पर क्या होगा, एस। बोले ऐसा क्यों, तो ये एक्सेप्शन है, आपको सिंपली इसको लर्न कर लेना है। ओके, जैसे फोटो तो फोटोज, किलो, किलोस। ओके, जैसे हम फोटो कहाँ पर पढ़ाने जाते हैं, फोटो खिंचवाने के लिए स्टूडियो। जैसे आपको एक हिंट दे दूं कि याद रह जाओ ऐसे वर्ड, तो photo, studio. Okay, radio, piano, ये सब क्या हो जाए तो चलो हमने यूज़ कर लिया, भंगार हो गया, तो रेडियो पियानो क्या करेंगे हम, बेच देंगे किलो के भाव में। और हम कोई चीज़ बेचते तो हमको क्या मिलता है, मेमो मिलता है। तो radio, piano, okay, kilo, memo, okay, ऐसे वर्ड आप रिलेट करके इसको याद कर सकते हो, जहाँ पर लास्ट में ओ आ रहा है लेकिन वहाँ पर PLURAL करने के लिए ई एस नहीं ऐड करना है, सिंपली एस करना है। Next, okay friends, next rule, जैसा हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा कि हमें अगर PLURAL करना हो तो कुछ वर्ड में क्या आता है, ई एस, लेकिन ई एस कब लगाते हैं हम, जब वर्ड के लास्ट में क्या हो, S, S H, C H, X, O, Z, तब हम क्या लगाते थे, ई एस। अदरवाइज क्या लगाते थे PLURAL करने के लिए, एस। ओके, अब नेक्स्ट रूल हम देखते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि अगर if the noun ends in Y and consonant is before Y, put I E S. Okay, ये इसका मतलब क्या हो रहा है कि अगर कोई वर्ड के लास्ट में क्या आता हो, वाई, और उसके पहले भी जो लेटर है वो क्या हो, वाई के पहले वाला लेटर क्या होना चाहिए, कॉन्सोनेंट। ओके, तो हम क्या लगाएँगे वहां पर, वाई को रिमूव करके आई ई एस लगाएँगे। ओके फ्रेंड्स, क्या याद रखना है आपको, वाई को हटा देना है और वाई को हटाने के बाद उसकी जगह पर आपको क्या लगाना है, आई ई एस। ओके, जैसे हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है लेडी। ओके, जैसा हम हमेशा सब क्या बोलते रहते हैं, लेडीज लेडीज लेडीज, तो ऐसा नहीं होता फ्रेंड, अगर कोई एक ही है तो हम उसको लेडी बोलेंगे, उसको लेडीज नहीं बोलेंगे। ओके, एक से ज़्यादा होगा तभी हम लेडीज वर्ड यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक ही लेडी है तो हम उसको वहाँ पर लेडीज नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, लेडी। और एक से ज़्यादा है तो हम क्या बोलेंगे अब, ladies. Okay friend, next example देखते हैं, बेबी। ओके, तो बेबी में भी जो वर्ड है उसमें लास्ट में क्या आ रहा है फ्रेंड्स, वाई आ रहा है। क्या आ रहा है, वाई। तो वाई है तो वहां पर क्या करना है हमें, वाई को रिमूव करना है। वाई को रिमूव मतलब, रिमूव मतलब हटाना, वाई को हटा के हम वहां पर क्या लगा देंगे, आई ई एस। ओके, तो वो क्या हो जाएगा, बेबी का बेबीज, एक होगा तो बेबी बोलेंगे, एक से ज्यादा होंगे तो babies. Okay, next example फ्लाई, फ्लाई यानी मक्खी। ओके, तो देखो फ्लाई के भी वर्ड में लास्ट में क्या आ रहा है फ्रेंड्स, वाई। तो अब वाई को क्या करना है हमें, बिल्कुल सही रिमूव करना है और उसकी जगह क्या करना है, आई ई एस लगा देना है। क्या लगाना है, आई ई एस, तो उसका प्लूरल फॉर्म हो जाएगा। ओके, देख सकते हो यहाँ पर एक ही मक्खी है तो फ्लाई, एक से ज्यादा है तो फ्लाइज। नेक्स्ट है स्टोरी। अगर कोई एक स्टोरी है, स्टोरी के वर्ड में भी लास्ट में क्या आ रहा है फ्रेंड्स, वाई, तो वाई आया तो हमें उसका प्लूरल फॉर्म करना है, तो क्या करेंगे, पहले वाई को रिमूव करेंगे और उसकी जगह क्या लगाएंगे, आई ई एस। ओके, तो उसका प्लूरल क्या हो जाएगा स्टोरी का, स्टोरीज। क्या हो जाएगा, स्टोरीज। वैसे ही आपको सारे एग्जाम्पल्स खुद सॉल्व करने हैं। Daisy, daisies, city, cities, army, armies, pony, ponies. Okay, next है फ्रेंड्स, जैसा हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा, अगर कोई वर्ड है और उसके एंड में लेटर वाई आता हो तो हम क्या करते थे, वाई को रिमूव करते थे फर्स्ट, और वाई की जगह पर हम क्या करते थे, आई ई एस लगाते थे। जैसे लेडी, तो लास्ट में वाई आता था तो वाई को रिमूव करके आई ई एस लगाते थे, लेडीज। ओके, जैसे अब यहाँ पर देखते हैं next rule, if the noun ends in Y and vowel before Y put S. यानी इसका पूरा मतलब क्या हुआ कि अगर कोई वर्ड है और उसके एंड में वाई आ रहा है और वाई के पहले वाला जो लेटर है ना वो क्या हो, वोवेल। क्या हो, वोवेल। हमारे इंग्लिश में वोवेल्स कितने, तो फाइव वोवेल्स है। कौन कौन से, ए ई आई ओ यू। ओके, अगर ये फाइव लेटर्स में से वाई के पहले कोई भी एक आ जाता हो तो वहां पर हम क्या करना है, वाई को रिमूव नहीं करना है, सिंपली उसके पीछे क्या कर देना है, एस को ऐड कर देना है। ओके, जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल है बॉय। ओके, सो बॉय में लास्ट में वर्ड जो लेटर है वाई है। ओके, लेकिन उसके पहले भी आप देखो क्या आ रहा है, ओ, तो ओ क्या है, वोवेल। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, वाई को रिमूव नहीं करेंगे, वहां पर सिंपली क्या लगा देंगे, एस लगा देंगे। इसको सिंपली याद रखने के लिए आप एक एक एग्जांपल याद रखो फ्रेंड्स। जैसे आपको याद रहता है लेडीज, ओके, फिर एक दूसरा एग्जांपल बॉय का बॉयज। तो लेडी में तो लेडी एल ए डी वाई, तो वाई के पहले क्या था फ्रेंड्स, डी, वो तो वो वोवेल नहीं है, इसके लिए हम वाई को रिमूव करके आई एस करेंगे। अब एक एग्जाम्पल आप बॉय का याद रख ले, बॉय बी ओ वाई, तो वाई के पहले क्या है, ओ, और ओ क्या है, वोवेल, इसके लिए यहाँ पर आई ई एस नहीं लगेगा, यहाँ पर सिंपली क्या लगेगा, एस लगेगा। ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, की। ओके, की लास्ट में वाई है, लेकिन उसके वाई के पहले क्या आ गया, ई। ई क्या है, वोवेल, तो यहाँ पर वाई का आई ई एस नहीं होगा, सिंपली वहां पर क्या ऐड हो जाएगा, एस। ओके, एक की है तो यहाँ पर की होगा, एक से ज्यादा होगी तो keys. Okay, next, next example monkey. Okay, सो मंकी में भी लास्ट में क्या है? वाई, और लेकिन वाई के पहले क्या है? ई है। क्या है? ई, और ई क्या हो गया हमारा? वोवेल साउंड। ओके, तो जब भी वाई के पहले वोवेल होगा तो हम क्या करेंगे, उसको हटाकर आई ई एस नहीं लगाएंगे, वहां पर क्या लगाएंगे? एस लगाएंगे। आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, डोंकी, तो उसमें भी वाई के पहले ई है, तो वहां पर भी क्या होगा? एस। टॉय, वाई के पहले ओ, वोवेल, एस आएगा। एस है तो वाई के पहले क्या आ गया? अगेन ए, ए हमारे फाइव वोवेल्स में से है, एक है, तो यहाँ पर क्या आएगा? S. Okay, next, next rule देखते हैं। If the noun ends in F और F E, then in place of F और F E put V E S. इसका मतलब क्या होगा? यानी आपको अगर लास्ट में, ओके, अगर लास्ट में आपको क्या दिखता हो, एफ या एफ ई लेटर दिखते हो, तो आपको क्या करना है, एफ या एफ ई है तो उसको क्या करना है, उसको आपको रिमूव करना है और उसकी जगह क्या लगाना है, वी ई एस लगा देना है। क्या लगा देना है, वी ई एस लगाना है। ओके, जैसे फर्स्ट एग्जांपल हम देखते हैं। ओके, क्या है, वाइफ, देख सकते हैं हमारी इंडियन ट्रेडिशनल वाइफ। ओके, तो वाइफ में दो आप एक स्पेलिंग देख सकते हो, डब्ल्यू आई एफ ई, तो लास्ट में क्या है फ्रेंड्स, एफ ई। तो जब भी आप लास्ट में एफ ई देखो तो आपको क्या करना है, PLURAL करने के लिए एफ ई को हटा देना है और उसकी जगह क्या लगा देना है, वी ई एस। ओके, आपको ये याद रखना है। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, नाइफ। ओके फ्रेंड्स, इसको कनाइफ नहीं पढ़ेंगे, इसको क्या पढ़ेंगे, नाइफ पढ़ेंगे। यहाँ पर के साइलेंट रहेगा। ओके, तो आप यहाँ पर भी एक स्पेलिंग में देख सकते हो, लास्ट में क्या आया, एफ ई आया। तो जब भी एफ ई आई तो क्या करेंगे हम, यस, पहले एफ ई को हटाएंगे और उसकी जगह पर क्या लगा देंगे, वी ई एस। तो वो हमारा क्या हो गया, PLURAL फॉर्म। एक छुरी होगी, एक नाइफ होगी तो नाइफ, एक से ज्यादा हो जाएगी तो नाइव्स। क्या पढ़े, उसको रीड करेंगे, नाइव्स। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, लीफ। ओके, लास्ट में क्या है, एफ आया, बरोबर, और एफ और एफ ई जब भी हम देखेंगे और उसका PLURAL फॉर्म करना हो तो क्या करेंगे, एफ और एफ ई को रिमूव करना है और उसकी जगह वी ई एस। तो एफ को हटाया हमने, एफ को हटाने के बाद वहां पर क्या लगाया, वी ई एस। तो लीफ का PLURAL क्या हो गया, लीव्स। ओके, जैसा आप देख सकते हो पिक्चर में। नेक्स्ट है वोल्फ। सो वोल्फ में भी क्या है, लास्ट में एफ है, तो एफ को रिमूव करना है, वी ई एस। ओके, आप वीडियो पॉज करके बाकी सब एग्जाम्पल्स को आप खुद सॉल्व कर सकते हो। Okay, next, okay, next rule, some words end in F, F E but add S. इसका मतलब क्या हुआ, यानी कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जहां पर लास्ट में क्या आएगा, एफ, एफ ई। हमने इसकी प्रीवियस स्लाइड में रूल्स क्या सीखा फ्रेंड्स, कि जब भी हम एफ और एफ ई देखेंगे नाउन में और उसका PLURAL फॉर्म करना हो तो सिंपली क्या करेंगे, एफ और एफ ई को हटा देंगे और उसकी जगह क्या लगाना है, वी ई एस। लेकिन कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो क्या है, एक्सेप्शन है, जो है अपवाद, जहां पर कोई रूल्स लागू नहीं पड़ेगा, सिंपली आपको याद रखना है।
उन वर्ड्स के अलावा कोई भी वर्ड्स आता है तो आपको उसका PLURAL करने के लिए जो हमारा रूल है एफ एफ ई की जगह वी एस, ओके, तो वो आपको लगा देना है। बा-, बाकी इसके अलावा जो हमारे यहाँ पर वर्ड्स दिख रहे हैं आपको स्क्रीन पे, वो नोट डाउन कर लेना और उसको स्पेशली याद कर लेना है। वहाँ पर वी ई एस नहीं आएगा, वहाँ पर क्या आएगा, एस आएगा। ओके, जैसे हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं हैंकरचीफ। ओके, आजकल कोरोना की जो पैंडेमिक चल रही है उसमें उससे बचने के लिए एक सोल्यूशन क्या है, okay, put handkerchief on your mouth while sneezing. Okay, जब भी आप छींक खा रहे हो या कफिंग कर रहे हो तो आपको क्या करना है, कुछ ना कोई, कोई ना कोई चीज़ से उसमें एक तरीका हैंकरचीफ आप रख के उसको कवर कर सकते हो। ओके, हैंकरचीफ, तो यहाँ पर एफ की जगह वी ई एस नहीं हुआ, यहाँ पर क्या लगा, एस लगा। ओके, इसमें कोई रूल नहीं है, आपको डायरेक्ट याद करना है फ्रेंड्स। ओके, सेफ, तो यहाँ पर भी याद रखना है, सेफ्स आ जाएगा, proof, proofs, gulf, gulfs, cliff, cliffs, chief, chiefs. Okay, next, thanks for watching this video. I hope कि आपको singular plural का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और i-tutor को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.